हेलो बच्चों, आप सबका इस वीडियो में स्वागत है। आप सभी ने विज्ञान का कक्षा छः का पहला पाठ इससे पहली वीडियो में पढ़ा है। उसी पाठ में कुछ पोर्शन रह गया था तो इस वीडियो में मैं वो पोर्शन कराऊंगा और अगर समय रहा तो मैं इसके अभ्यास के प्रश्न उत्तर भी कराऊंगा। वीडियो में हम देखते हैं जंतु क्या खाते हैं। जंतु क्या खाते हैं? क्या आपके घर में कोई भी ऐसा पालतू पशु है जिसकी आप देखभाल करते हो, जैसे कुत्ता, बिल्ली, गाय, भैंस, बकरी? फिर आपको इनकी जानकारी भी अवश्य होगी, पालतू जानवर क्या खाते हैं। तो सभी बच्चों के घर में कोई ना कोई जानवर ज़रूर होगा या आस पड़ोस में होगा जिसके बारे में आप जानते हैं कि कोई भी जंतु क्या खाता है। अन्य जंतु क्या खाते हैं? क्या आपने कभी गिलहरी, कबूतर, छिपकली या छोटे-छोटे कीट को खाना खाते देखा है? तो आपने ज़रूर देखा होगा, जैसे कबूतर को देखा होगा, चिड़िया को देखा होगा, छिपकली मिल जाती है सबके घरों में, उसको भी देखा होगा क्या खाती है वो। तो अब हम इन्हीं के बारे में देखेंगे भी कोई जीव क्या-क्या खाता है। तो इसी से संबंधित आपने सारणी बनानी है। जैसे आपके पास ये चित्र है, ठीक है बच्चों, तो इस चित्र में देखो गिलहरी क्या खा रही है। फिर उसके बाद है क्रियाकलाप है ये छः। सारणी में अनेक जंतुओं के नाम लिखे हैं, इनमें से कुछ जंतुओं द्वारा खाए जाने वाले भोजन भी लिखे हैं। सारणी में रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। तो आपके पास ये सारणी दी गई है, पंद्रह दशमलव न एक दशमलव पाँच सारणी है ये।
जंतु और उनका भोजन। तो पहले यहाँ जीव का नाम लिखा जाता है, फिर खाए जाने वाले भोजन, यानी जीव का नाम लिखेंगे। जैसे आपके पास यहाँ है भैंस, तो भैंस क्या क्या खाती है वो लिखा हुआ है, घास खाती है, खली, खली का मतलब खड़ वगैरह जो डालते हैं वो खाती है, भूसा, अनाज और पत्ती, तो ये खा लेती है। फिर उसके बाद है आपके पास बिल्ली क्या खाती है। बिल्ली आपने देखा होगा क्या क्या खाती है, छोटे जंतुओं को खा लेती है, पक्षी और दूध, यानी वो मांस भी खा लेती है और दूध भी अगर उसको मिल जाता है दूध पी लेती है वो। फिर चूहे क्या खाते हैं, तो चूहे आपने देखा होगा अनाज खाते हैं। शेर क्या खाता है, शेर दूसरे जंतुओं को खाता है, उनका मांस खाता है या घास भी खाता है वो। तो शेर घास नहीं खाता, वो मांस खाता है। फिर बाघ, बाघ भी आपके पास यही है, बाघ भी मांस खाता है। मकड़ी क्या खाती है, छोटे कीट पतंगों को खाती है मकड़ी। छिपकली क्या खाती है, छिपकली भी कीट पतंगों को खाती है। मच्छर आते हैं, जैसे मक्खी आती है, उनको खा लेती है वो। फिर गायें का लिखना है अपने, मनुष्य का लिखना है। मनुष्य को तो अनाज भी खाता है वो, मांस भी खाता है, दूध भी पीता है। कई लोग मांस भी खा लेते हैं, कहीं नहीं भी खाते। फिर तितली क्या खाती है, कौवा क्या खाता है, और अन्य कोई आपको दिखाई दे तो उसके बारे में भी आपने लिखना है। तो ये सारणी आपने कंप्लीट कर लेनी है। और हाँ बच्चों, अगर आपने अभी तक ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, science teacher Y N R, ये ग्रुप आपने यूट्यूब पे जब भी आप मेरी ये वीडियो देखते हो तो उसमें वीडियो के नीचे सब्सक्रिप्शन आता है, लिखा हुआ है सब्सक्राइब, तो वो बटन आपने दबाना है। अगर आपने नहीं दबाया तो वो सब्सक्राइब हो जाएगा, और जब ये मैं वीडियो बना के डालता हूँ ना नहीं, तो आपको पहले मिल जाएगी वो। और आपने इस वीडियो को अपने दोस्तों के पास भी पहुंचाना है, शेयर करना है, ताकि वो भी इस वीडियो का फ़ायदा उठा सकें। ठीक है बच्चों, आगे पढ़ते हैं हम। क्रियाकलाप सात है।
फिर से सारणी हमारे पास एक दशमलव पाँच को ध्यान से देखिए। जो हमने सारणी पीछे बनाई है, उसको देखेंगे कि जंतुओं को, इसके जंतुओं को हम तीन वर्गों में बांट सकते हैं। पहले वर्ग में वो जंतु के नाम लिखिए जो केवल पौधे और पादप उत्पाद खाते हैं। यानी वो जंतु, उन जंतुओं के नाम लिखने हैं जो केवल अनाज खाते हैं, घास खाते हैं या फल खाते हैं तो उन जंतुओं के नाम लिखने हैं। तो इन्हें हम शाकाहारी जंतु कहते हैं। यानी ऐसे जंतु, अब आपके पास प्रश्न है शाकाहारी किसे कहते हैं? तो ऐसे सभी जंतु जो केवल पादप उत्पाद खाते हैं, जो केवल क्या खाते हैं? पादप उत्पाद। ये है जैसे उन जंतुओं के नाम, यानी वो जंतु जो केवल पौधे और पादप उत्पाद खाते हैं, उन्हें हम शाकाहारी जंतु कहते हैं। तो ये शाकाहारी जंतु का परिभाषा है, शाकाहारी जंतु किसे कहते हैं? जैसे गाय है, भैंस है, बकरी है, और कई मनुष्य भी शाकाहारी हैं, क्योंकि वो केवल पादप उत्पाद खाते हैं। वो मांस नहीं खाते जो लोग, वो शाकाहारी होते हैं। तो यहाँ पे कुछ ऐसे जंतु होते हैं जो दूसरे प्राणियों को खाते हैं, उन्हें दूसरे वर्ग में रखते हैं। इन प्राणियों को मांसाहारी जंतु कहते हैं। तो मांसाहारी जंतु किसे कहते हैं? ऐसे जंतु जो दूसरे जंतुओं को खाते हैं, उन्हें हम मांसाहारी जंतु कहते हैं। कौन से जंतु कहते हैं उन्हें? मांसाहारी जंतु। ऐसे जंतु जो मांस खाते हैं या दूसरे जंतुओं को खाते हैं। फिर कुछ जंतु ऐसे भी होते हैं जो अनाज भी खाते हैं और मांस भी खाते हैं, जैसे मनुष्य है। तो मांसाहारी जंतु कौन सा होगा? शेर होगा, बाघ होगा, जो केवल मांस ही खाता है। फिर उसके बाद है कुछ ऐसे जंतु होते हैं जिनका भोजन पौधे जंतु दोनों से ही होता है। इन्हें तीसरे वर्ग में रखिए, इन्हें सर्वाहारी जंतु कहते हैं। सर्वाहारी, सर्व का मतलब सब कुछ, हारी का मतलब खाने वाले जंतु, यानी जो ऐसे जंतु जिसको जो भी मिल जाए वो ही खा लेते हैं। जैसे कुत्ता है, कुत्ते को आप रोटी भी खिला दो वो भी खा लेगा, मांस खिला दो वो भी खा लेगा। कौवा है, कौवा भी सब कुछ खा लेता है। बिल्ली है, मांस भी खा लेती है, दूध भी पीती है।
या मनुष्य है, वो अनाज भी खाता है, मांस भी खाता है, तो वो सर्वाहारी जंतु हैं। तो आपने ये लिखना है शाकाहारी जंतु किसे कहते हैं, फिर दूसरा प्रश्न है मांसाहारी जंतु किसे कहते हैं, तीसरा है सर्वाहारी जंतु किसे कहते हैं। फिर उसके बाद है आपके पास अगली सारणी, सारणी एक दशमलव छः आपने करना है। इस सारणी में आपने क्या करना है, शाकाहारी जंतुओं के नाम लिखने हैं यहाँ पे, जैसे गायें, फिर आगे और फिर आगे, जैसे गायें लिख दोगे, भैंस लिख दोगे, और कोई शाकाहारी जंतु घोड़ा, ठीक है, या कोई और जो अनाज खाता है या घास खाता है केवल। फिर मांसाहारी जंतु, मांसाहारी जंतु में जैसे शेर है, बाघ है, और भी कोई जंतु आप मांसाहारी जंतु में रख सकते हो, जैसे छिपकली है, वो दूसरे कीट पतंगों खाती है। सर्वाहारी जंतु में आप क्या लिखोगे, कौवा है जैसे। फिर क्या आ जाएगा, मनुष्य भी आप लिख सकते हो, और भी आपने लिखना है जो मांस भी खाता है अनाज भी खाता है। तो इस तरह से आपने ये टेबल पूरा कर लेना है। फिर उसके बाद है, अब ये सोचने वाली बात है कि हम जानते हैं कि बहुत से ऐसे लोग हैं जिन्हें हम पर्याप्त भोजन नहीं मिलता, तो हमें ऐसे उपाय खोजने की आवश्यकता है जिनके द्वारा देश में अधिक खाद्य उत्पादन किया जा सके और पर्याप्त नहीं होगा, बल्कि हमें ऐसे भी उपाय खोजने चाहिए जिससे यह सुनिश्चित हो कि यह भोजन हमें से प्रत्येक को आसानी से उपलब्ध हो सके। तो हमें क्या करना चाहिए अपने देश के लिए या उन भूखे लोगों के लिए जिनको भोजन नहीं मिलता, जो हर रोज़ भूखे पेट सोते हैं, उनके लिए भी हमें कुछ करना चाहिए। फिर उसके बाद आपके पास आते हैं प्रमुख शब्द। तो ये आपने करने हैं अभ्यास के प्रश्नों में प्रमुख शब्द हैं। संघटक की परिभाषा लिखनी है आपने पहले वीडियो में, आपने उसमें से आपको आंसर मिलेगा कि किसी भी खाद्य पदार्थ को बनाने के लिए जिस कच्ची सामग्री की आवश्यकता होती है उसे संघटक कहते हैं। फिर आपने खाद्य पदार्थ लिखने हैं। खाद्य पदार्थ किसे कहते हैं? ऐसे पदार्थ जो खाने योग्य हों, जिनको हम खा सकें, उन्हें हम खाद्य पदार्थ कह सकते हैं। फिर मकरंद होता है। मकरंद होता है मधुमक्खियाँ फूलों से जो रस चूसती हैं, इकट्ठा करती हैं, उसे हम मकरंद कहते हैं और मकरंद से बाद में शहद बन जाता है। अंकुरित बीज, अंकुरित बीज होते हैं जब बीज में से सफ़ेद रंग की एक छोटी सी संरचना बाहर निकलती है तो उसे अंकुरित बीज कहते हैं। जैसे आपने पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था अंकुरित चना था या अंकुरित दाल भी थी, जो जिसमें से नए पौधे अंकुरित होने लग जाते हैं, उन्हें हम अंकुरित बीज कहते हैं। फिर शाकाहारी आपको अभी बताया, जो ऐसे जीव जो केवल शाक खाते हैं, शाक का मतलब पेड़ पौधों से प्राप्त भोजन खाते हैं, उन्हें शाकाहारी जंतु कहते हैं, जैसे गाय, भैंस, बकरी। मांसाहारी जंतु ऐसे जीव जो केवल मांस खाते हैं, ऐसे जीव जो केवल मांस खाते हैं, तो आपने ये देख लेना है सभी को, ठीक है। इनकी परिभाषाएं आपने लिखनी है, खाद्य, मकरंद, अंकुरित बीज, शाकाहारी, मांसाहारी और सर्वाहारी। कौन सा? सर्वाहारी। तो इन सब के आपने परिभाषाएं लिखनी। सर्वाहारी किसे कहते हैं? ऐसे जीव जो अनाज भी खाते हों और मांस भी खाते हों। फिर उसके बाद आपको इनकी परिभाषाएं जो हैं, इनकी परिभाषाएं आपको इनमें से मिल जाएंगी। ये पाठ का सारांश है कुछ, ये सारांश है पाठ का। जैसे पहला है, भारत के विभिन्न प्रदेशों में खाए जाने वाले भोजन में बहुत अधिक विविधता है। यानी भारत के अलग-अलग भागों में अलग-अलग तरह का भोजन खाया जाता है। जैसे कहीं पे दाल रोटी खाते हैं, कहीं साउथ में चले जाओ वहाँ पे मछली खाते हैं, चावल मछली। फिर हमारे भोजन में मुख्य स्रोत जो है पौधे और जंतु हैं। यानी हमें भोजन कहाँ से मिलता है? पौधों से और जंतुओं से। फिर उसके बाद है, जो जंतु केवल पादप खाते हैं उन्हें शाकाहारी कहते हैं। जो जो जंतु केवल मांस खाते हैं उन्हें मांसाहारी कहते हैं। और जो जंतु पादप और दूसरे प्राणी दोनों को खाते हैं उन्हें हम सर्वाहारी कहते हैं। तो ये उत्तर आपको मिल जाएंगे। फिर उसके बाद है आपके पास अगले अभ्यास के प्रश्न आ गए ये। तो अभ्यास का पहला प्रश्न है आपके पास, क्या सभी जीवों को एक ही किस्म के भोजन की आवश्यकता होती है? तो नहीं, सभी जीवों को एक तरह के भोजन की आवश्यकता नहीं होती। ये आपने उत्तर लिख लेना है, नोट कर लेना है, क्योंकि अलग-अलग जीव जो हैं अलग-अलग तरह का भोजन खाते हैं। जैसे शेर मांस खाता है और कौवा मांस भी खा लेता है, अनाज भी खाता है, या मनुष्य अनाज भी अनाज से बनी रोटियां खाता है, या गायें घास खाती है। तो इसलिए सभी जंतुओं को अलग-अलग भोजन की आवश्यकता होती है। फिर उसके बाद है दूसरा प्रश्न, पाँच पौधों के नाम लिखिए और बताइए इनके कौन से भाग का उपयोग खाद्य पदार्थ के रूप में किया जाता है। तो हमने पाँच पौधों के नाम लिखने और उनके भाग भी बताने हैं। जैसे सबसे पहले है पालक। पालक के हम पत्ते खाते हैं, आपने लिखना पालक और उसके खाए जाने वाला भाग है पत्ते, या उसके तेल भी निकालते हैं, बीज हो जाते हैं जब। दूसरा है आलू, आलू का हम तना खाते हैं, ठीक है। तीसरा है अनाज, अनाज के हम बीज खाते हैं, जैसे गेहूँ के बीज खाते हैं, और जीरी जो होती है या चावल है वो भी बीज खाते हैं, दालें उनके बीज खाते हैं, ठीक है बच्चों। और पाँच चीज़ों के नाम लिखने हैं ऐसे आपने, जैसे गन्ना है उसका रस या तना, तने में से रस जो है वो निकाल के खाते हैं, पीते हैं। और, और पाँच पदार्थ में से और क्या हो सकता है, जैसे गाजर है उसकी जड़ खाते हैं, अदरक है वो भी जड़ होती है, जड़ खाते हैं। तो ये आपने लिख लेने हैं। फिर उसके बाद है आपके पास कॉलम के मिलान करने हैं, कॉलम एक और दो। तो दूध, दही, घी, पनीर ये किससे मिलते हैं हमें? जंतुओं से मिलते हैं, इसलिए ये इससे मिल जाएगा। सभी जंतु उत्पाद हैं। दूध, दही, पनीर, घी क्या है? जंतु उत्पाद। पालक, फूल गोभी, गाजर क्या है? सब्जियां। तो ये मिल जाएगा सब्जियों से। किससे मिलेगा ये? सब्जियों से। फिर उसके बाद है शेर, बाघ क्या है? दूसरे जंतुओं को खाते हैं, तो ये इससे मिल जाएगा। और शाकाहारी जंतु क्या है? पादप खाते हैं। तो ये इस तरह से आपने मिलान कर लेने हैं और ये अपनी विज्ञान की कॉपी में लिखने हैं। फिर चौथा प्रश्न है आपके पास, दिए गए शब्दों से रिक्त स्थान भरने हैं हमने। बाघ एक खाली स्थान है। बाघ क्या होता है? मांसाहारी है भाई, तो इसमें एक नंबर पे ये आ जाएगा मांसाहारी। क्या आ जाएगा? मांसाहारी एक नंबर पे आएगा, बाघ एक मांसाहारी है। खै बाघ है, हिरण केवल पादप उत्पाद खाता है, इसलिए इसे हम शाकाहारी कहते हैं। तो दो नंबर पे शाकाहारी आ जाएगा। ठीक है बच्चों, तो ये मांसाहारी यहाँ आ जाएगा और ये शाकाहारी यहाँ आ जाएगा। फिर है पादप तोता केवल क्या खाता है? पादप उत्पाद। तोता फल खाता है ना, इसलिए इसे हम बोलेंगे कि ये पादप उत्पाद खाता है। तो पादप जो है तोते वाले खाने में आ जाएगा। जो खाली स्थान हम पीते हैं वह प्राय गाय भैंस बकरी से मिलता है। तो गाय भैंस बकरी से क्या मिलता है जो हमें पीते हैं? तो वो होता है दूध। तो आपने दूध जो है यहाँ पे लिख लेना है। फिर उसके बाद है चीनी किससे मिलती है हमें? चीनी हमें मिलती है गन्ने से। तो यहाँ पे डै भाग में क्या आ जाएगा आपके पास? गन्ना। तो ये डै भाग में यहाँ पे गन्ना भरना है आपने। तो इस तरह से आपने ये लेसन पूरा कंप्लीट कर लिया है। तो आपने अपने अभ्यास के प्रश्न जो हैं विज्ञान की गणित नोटबुक में, विज्ञान की कॉपी में लिख लेने हैं ये, इनके उत्तर भी लिखने हैं। ठीक है बच्चों। और हाँ, फिर से आपको बताता हूँ कि अगर आपने ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, इस चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। ठीक है बच्चों, okay, thank you, bye bye, जय हिंद।